नमस्कार, मैं Dr. Anjali Sharma, assistant professor, MS college, Bikaner. आज की क्लास में हम टाइप्स ऑफ वीव को कंटिन्यू करेंगे। आज हम बात करते हैं सबसे पहले साटन बुनाई। साटन बुनाई से निर्मित वस्त्र के सीधे या फेस की तरफ ताने अथवा बाने का फ्लोट होता है, जिससे कपड़ा चिकना व मुलायम होता है। ताने का साटन बनाने के लिए प्रति इंच ताने के तारों की संख्या अधिक रखी जाती है तथा वार्प का धागा विशेष रूप से दिखाई देने के कारण धागा भी अपेक्षाकृत अच्छा रखा जाता है। इसके विपरीत बाने का साटन बनाने के लिए बाने की संख्या प्रति इंच अधिक रखी जाती है तथा धागा भी वार्प की अपेक्षा अच्छा रखा जाता है। इसमें कपड़े के फेस में बाने का धागा प्रमुखता से दिखाई देता है। यह बुनाई मुख्यतया रेशम के धागों से की जाती है। धागे में ऐंठन भी कम होती है। साटन निर्मित वस्त्र देखने में चमकदार, सुंदर व आकर्षक लगते हैं, परंतु तुलनात्मक रूप से इनकी कार्य क्षमता कम होती है। इनमें रगड़ व घर्षण क्षमता कम होती है। साटन बुनाई दो प्रकार की होती है, इर्रेगुलर साटन तथा रेगुलर साटन। इर्रेगुलर साटन, यह बुनाई कम से कम चार से लेकर किसी भी संख्या के तारों से बनाई जा सकती है। इसमें साटन के चिन्ह को इर्रेगुलर क्रम में प्रत्येक तार तथा प्रत्येक पिक में केवल एक ही रखा जाता है, इसीलिए इसे इर्रेगुलर साटन कहते हैं। चार व छह तार में इसके केवल इर्रेगुलर साटन बनता है। रेगुलर साटन, इस प्रकार की साटन केवल ऐसे वॉर्प एंड में बनाई जाती है जो दो खंडों में विभाजित हो सकें, जो न तो स्वयं एक दूसरे को विभक्त कर सकें और न ही उन दोनों खंडों को विभाजित कर सकें। जैसे आठ के केवल पाँच व तीन ही ऐसे खंड हैं जो साटन बनाने के लिए उपयुक्त होते हैं। प्रत्येक प्रकार के साटन को भी आगे दो भागों में विभाजित किया जा सकता है, ताने का साटन तथा बाने का साटन। ताने का साटन, इसमें ताने के तारों की संख्या अपेक्षाकृत अधिक रखी जाती है तथा फेस साइड अधिकता व प्रमुखता से दिखाई देने के कारण ताने का धागा अच्छी क्वालिटी का रखा जाता है। अब है बाने का साटन।
इसमें पिक की संख्या अपेक्षाकृत अधिक होती है तथा फेस में बाने की संख्या अधिक दिखाई देने के कारण धागा भी अच्छी क्वालिटी का रखा जाता है। साटन तथा सटीन बुनाई में सभी प्रकार के धागों का प्रयोग किया जाता है, परंतु रेयोन व रेशम अधिक उपयुक्त होते हैं। इसका प्रयोग अधिकांशतः कोट, ओवरकोट इत्यादि का अस्तर बनाने के लिए किया जाता है। अब हम बात करते हैं फैंसी बुनाइयों की, जिनमें सबसे पहले हम चर्चा करेंगे double cloth weave. Double cloth कपड़े में लूम पर एक साथ दो कपड़े बनते हैं। लूम पर से उतरने के पश्चात ये कपड़े आपस में गूंथे हुए या किनारों पर जुड़े हुए या दोनों कपड़े अलग अलग होते हैं। इसके लिए दो धागों के सेट की आवश्यकता होती है, अर्थात दो ताना व दो बाना। दोनों धागे अलग अलग या एक ही रंग के हो सकते हैं। दोनों वस्त्रों के लिए एक ही या दो भिन्न भिन्न प्रकार की बुनाई ली जा सकती है। दोहरा या डबल क्लॉथ अत्यधिक गर्म होता है। नेक्स्ट है पाइल बुनाई। पाइल बुनाई में कुछ धागे कपड़े के धरातल पर लूप बनाते हैं। ये लूप ताने या बाने के धागे द्वारा बनाए जाते हैं। बाने द्वारा बनाए गए लूप को व ताने द्वारा बनाए गए लूप को वार्प पाइल स्ट्रक्चर कहा जाता है। कपड़े में लूप होने के कारण इसमें उष्मता व अवशोषकता के गुण विद्यमान होता है। कपड़े में लूप तीन प्रकार के बनाए जाते हैं। पहला है कट पाइल, अर्थात कटे हुए पाइल। इस प्रकार की पाइल संरचना में बुनाई के दौरान निर्मित लूप के ऊपरी सिरे को काट दिया जाता है। सेकंड है अनकट पाइल, अर्थात बिना कटे हुए पाइल। इस तरह की पाइल संरचना में कपड़े के सतह पर निर्मित लूप को काटा नहीं जाता है। टेरी पाइल संरचना इसी के अंतर्गत आता है। यह तौलिया निर्माण के लिए अधिक उपयुक्त होता है। थर्ड है पाइल ऑन बोथ साइड, अर्थात दो रुखा पाइल। इस तरह की पाइल संरचना में कपड़े के दोनों तरफ में लूप का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है क्रेप वीव, अर्थात क्रेप बुनाई। इस बुनाई में कपड़े की सतह पर छोटे छोटे दाने के आकार की बूटियाँ बनाई जाती है। ये बूटियाँ टिल या साटन तथा अन्य किसी बुनाई के प्रभाव से रहित ताने अथवा बाने के फ्लोट द्वारा निर्मित होती है। इसका प्रयोग सामान्यतः डिजाइन वाले कपड़े के धरातल, शर्टिंग शर्टिंग मटेरियल इत्यादि के लिए किया जाता है।
नेक्स्ट व्यू है डाइस चेक। यह डिज़ाइन हेरिंग बोन बुनाई पर आधारित होता है। इसे बाने की ओर उलट का चेक बनाया जाता है। इस प्रकार के डिज़ाइन को डाइस चेक कहा जाता है। बेडफोर्ड कार्ड, इस डिज़ाइन द्वारा कपड़े की लंबाई में उभरी हुई धारियों का निर्माण होता है। इनकी प्रत्येक दो धारियों के मध्य समानांतर दौड़ता हुआ एक दबा निम्न स्थान होता है। इसी स्थान द्वारा धारियाँ आपस में एक दूसरे से पृथक होती है। इसका प्रयोग अधिकांशतः शर्ट, पैंट इत्यादि में किया जाता है। यह प्लेन या ट्विल पर आधारित होता है। लीनो वीव अर्थात लीनो बुनाई, इसे गाज बुनाई भी कहा जाता है। इस बुनाई के लिए करघे में लीनो अटैचमेंट लगाया जाता है। यह बुनाई जालीदार होती है। इसका प्रयोग सामान्यतः मच्छरदानी, पर्दा तथा परिधान हेतु किया जाता है। डॉबी बुनाई मीन्स डॉबी वीव, यह बुनाई डॉबी मशीनरी द्वारा बनाई जाती है। इसमें रिपीट में अधिक संख्या वाले हिल्ड की डिज़ाइन बनाई जाती है। हिल्ड्स के अतिरिक्त यह एक रिपीट में अधिक बानों की संख्या के लिए भी उपयुक्त होती है। साड़ी के किनारे एक्स्ट्रा वार्प व स्ट्राइप डिज़ाइन के लिए भी बहुत उपयोगी होते हैं। इसके अतिरिक्त आधारभूत डिज़ाइन व फैंसी डिज़ाइन के संयोजन से भी अधिक आकर्षक डिज़ाइन बनाए जा सकते हैं। जैकार्ड बुनाई मीन्स जैकार्ड वीव, इसके द्वारा अत्यंत जटिल व बड़े रिपीट की डिज़ाइन बनाई जाती है। इसके अंतर्गत ताने के प्रत्येक तार स्वतंत्र रूप से कार्य करता है। डिज़ाइन बनाने के लिए कार्ड व सिलेंडर का प्रयोग किया जाता है। डिज़ाइन के अनुसार इन कार्ड्स में होल या पंच किए जाते हैं। ये कार्ड आपस में एक दूसरे से लेस के समान जुड़े रहते हैं। जैकार्ड बुनाई के लिए सबसे पहले डिज़ाइन को ग्राफ पेपर पर बनाया जाता है, तत्पश्चात कार्ड को पंच किया जाता है। डिज़ाइन वाले स्थान पर होल किया जाता है तथा जहां डिज़ाइन नहीं है वहां वैसे ही छोड़ दिया जाता है। डिज़ाइन का प्रत्येक कार्ड एक पिक के लिए उत्तरदायी होता है। इससे निर्मित वस्त्र अत्यंत सुंदर व आकर्षक होते हैं। इसका प्रयोग सामान्यतः sofa set, cushion cover, damask, brocade, upholstery इत्यादि बनाने के लिए किया जाता है।
Thanks.